जो भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। नगर निकाय चुनाव का स्थगित होना निश्चित तौर पर सारे उम्मीदवारों के सपनों पर पानी फिर गया है और जितनी तकलीफ हुई है, क्योंकि जितने खर्च हुए थे उम्मीदवारों के, उसके बारे में बयान करना मुश्किल है। बहुत सारे उम्मीदवारों के बहुत सारे पैसे खर्च हो गए प्रचार में, लेकिन करें तो क्या करें, क्योंकि अब कोर्ट का आदेश। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं मखदुमपुर को सजाने वाले मखदुमपुर नगर पंचायत के पूर्व उपाध्यक्ष हमारे बीच रितेश कुमार चुन्नू शर्मा जी मौजूद हैं। इनसे ही बात करेंगे कि आखिर कितनी तकलीफ हुई है इनको और सारे उम्मीदवारों के बा-, बारे में बात करेंगे। बताया जैसे कितनी तकलीफ आपको हुई है और क्या सोचते हैं आप सारे उम्मीदवारों के बारे में?
देखिए मिर्जा जी, ये जो आप अपना इंट्रोडक्शन जब दे रहे थे और टाइटल्स जो जो आप जिसके बारे में आज हमसे बातें करेंगे, हाँ, जो हुआ अच्छा नहीं हुआ, तो सिर्फ ये उम्मीदवारों के पे ही नहीं जाता है, ये बात आम जनता से भी जुड़ी हुई है।
जो भी हुआ अच्छा नहीं हुआ।
नगर पालिका चुनाव को लेकर नगर पंचायत मखदुमपुर और हम कह सकते हैं कि बिहार की तमाम जनता काफ़ी उत्सुक थी, काफ़ी जागरूक थी और चुनावी वातावरण में जो नगर पालिका का एटमॉस्फेयर, चुनावी माहौल जो है उसमें पूरी तरह रम चुकी थी।
बिल्कुल।
ये आम पब्लिक के लिए की बात हम कर रहे हैं। ऐसा हम इस आधार पे कह रहे हैं कि देखिए, जो भी नगर पंचायत मखदूम पूरे बिहार नगर निकाय के जनता जनार्दन है और विशेषकर नगर पंचायत मखदुमपुर की ओर ही हमारा इशारा होगा, तो सभी जनता अपने अपने काम में मशगूल रहते हैं। सभी को अपने दिनचर्या के लिए कुछ न कुछ करना पड़ता है। कुछ लोग क्रीमी लेयर में भी हैं, शायद उनके लिए बहुत ज़्यादा नहीं हो, लेकिन आम पब्लिक भी, हम कहते हैं, बात करते हैं मजदूर वर्ग की, तो वो कहीं ना कहीं अपना दैनिक चर्या जीवन यापन करने के लिए कहीं ना कहीं मजदूरी का काम भी करते हैं।
हम्म।
ईंट भट्ठा का काम हो या फिर और भी अन्य तरह का, मतलब डेली उनको मेहनत करना होता है तब शाम को रोटी मिलती है। तो वो भी चुनाव में पूरी तरह समा समाहित हो चुके थे। अब इस तरह का जब मैसेज आया है तो हम समझते हैं कि उन पर भी बहुत बुरा असर पड़ा है। अब जो ईंट भट्टा पे काम करते थे वो काम छोड़कर आए हुए थे, उनको भी इसके लिए जो भी खर्च बर्च हुआ होगा और प्लस मेंटली रूप से यहाँ पर दिमाग में अब तो फिर एक बार आना होगा, आज हो चुनाव, एक साल बाद हो, दो साल बाद हो, जब भी चुनाव हो तो आना पड़ेगा।
हम्म, हम्म,
तो कहने का मतलब कि ये पाँच वर्षों पे जो आम पब्लिक होती है निकाय क्षेत्र के, उनके लिए भी एक टास्क होता है कि हम अपने लोकप्रिय जनप्रतिनिधि को वोटिंग कर कर पाँच साल के लिए निश्चिंतता दिखाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। ये तो आप मानते हैं कि इससे एक पब्लिक को भी बहुत बड़ा नुकसान होगा, चूंकि उसकी साफ सफाई जितने जनप्रतिनिधि ख्याल रखते हैं, क्या उतना अधिकारी ख्याल रख पाएंगे?
शायद नहीं, और शायद कभी नहीं।
जनप्रतिनिधि जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि होते हैं। उनका ये टास्क होता है कि जनता की मामूली सी छींक पे भी उनका जो है नज़र, हम जैसे जनप्रतिनिधि जो होता है वो हम अपनी बात करें तो हम अपने चाहे वार्ड की जनता हो या नगर पंचायत मखदुमपुर की जनता हो, हम सभी का केयर करते हैं और खूब अच्छा केयर करते हैं।
हम्म हम्म।
जब भी उनको ज़रूरत होता है हम साथ में खड़े होते हैं। और रही बात ये जो आप बात कर रहे हैं स्प्रे, ये जो अभी खाली है, तो ये जो प्रशासनिक पदाधिकारी हैं ये कभी भी जनप्रतिनिधि के बराबर जनता का केयर नहीं कर सकते।
क्योंकि अभी तो खाली है,
इनका टास्क होता है जो सरकार का गाइडलाइन है, जो विभाग का गाइडलाइन है, उसको फुलफिल करना। जनता से हम नहीं समझते हैं कि जितना जनप्रतिनिधि सरोकार रखेंगे वो
तो क्या होना चाहिए चुन्नू जी?
नगर निकाय के चुनावी कैंडिडेट होने के नाते, उम्मीदवार होने के नाते हम समझते हैं कि जितने भी नगर निकाय के चुनाव में भाग ले रहे थे उम्मीदवार, चाहे वो वार्ड पार्षद के हों, उपाध्यक्ष के हों या अध्यक्ष के, हम समझते हैं कि जो मेरे अंदर अभी सोच आ रही है, जो फीलिंग है, वही सभी उम्मीदवारों के अंदर में वैसा ही कुछ फीलिंग चल रहा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अभी तत्काल सरकार को या फिर राज्य चुनाव चुनाव आयोग को चुनाव के प्रति सोचना चाहिए और जितना जल्दी से जल्दी चुनाव वाला कार्यक्रम को पूरा कर लेना चाहिए। देखिए, ये नौ महीना दस महीना से लोग जनप्रतिनिधि लगे हुए हैं और आपने खर्च की बात की तो ये तो सच्चाई है, बहुत कुछ है जो आप ऑन कैमरा नहीं बता सकते, लेकिन है जो है, ये बहुत खर्च हुए हुआ है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल, बहुत खर्च हुआ है बहुत सारे लोगों का।
हम तो कुछ ऐसे लोगों को भी जानते हैं जो वार्ड पार्षद का चुनाव लड़ रहे हैं बेचारे, और वो भी मजदूर वर्ग से ही हैं, एस सी एस टी वर्ग से हैं, जिनको हम जानते हैं, और वो कुछ सूद पर इंटरेस्ट पर पैसा भी जो सुनने में आता है, हमसे बताया नहीं गया। तो बताइए, अब कोई अगर इस तरह का सच्चाई सही में कोई इंटरेस्ट पर लेकर चुनाव लड़ रहा है, शायद उसका इच्छा है कि नहीं हम जनता का सेवा करें, और पैसा तो सबके लिए आज तो जरूरी है, ये सच्चाई है, ये माने जो भी सरकार कुछ भी कहे, ये चीज़ है।
बिल्कुल बिल्कुल। नगर निकाय चुनाव में दो बार घटनाएँ, इसको घटना ही मैं कहूँगा क्योंकि दो बार घटना घटी। एक बार जो घटना घटी, आरक्षण लागू किया गया, एक एकाएक सभी लोग तैयारी कर रहे थे चुनाव लड़ने का। दूसरी घटना, चुनाव को स्थगित कर दिया गया। कितना असर इससे पड़ेगा?
देखिए, ये सच में दो घटना और दोनों दुखद घटना है। ये चुनाव का जो ये चीज़ है इसके साथ दुखद नहीं लगाया जाता है, लेकिन हम दुखद घटना बताएंगे। और हम तो हम जिस पार्टी की राजनीति करते हैं वो भी सरकार में शामिल है और सरकार के सारे कार्यों का हम खुले मन से तारीफ भी करते हैं और अच्छा लगता है।
हम्म हम्म
नीतीश कुमार का नेतृत्व के प्रति हमारा पूरा विश्वास है, स्नेह है, और हमारे युवा नेता तेजस्वी जी के प्रति भी हम घोर आस्था रखते हैं और उनके आए दिन बयां जो है रोज़गार को लेकर हो या और अन्य मुद्दों पर तो हमको अच्छा लगता है।
हम्म हम्म तो दोष किनको देंगे आप?
लेकिन ये चुनाव को लेकर, नगर निकाय चुनाव को लेकर कहीं ना कहीं चाहे नीतीश कुमार जी हों या तेजस्वी जी तेजस्वी जी भी नगर विकास विभाग के मंत्री हैं और हमारे मुखिया, बिहार सरकार के मुखिया नीतीश कुमार जी हैं, इनके इरादा पे प्रश्न चिन्ह तो पब्लिक के बीच में है। ये हम
अब अब क्या होगा?
मेरे ख्याल से अगर सरकार ईमानदारी के साथ चुनाव के लिए जाती है तो आने वाले महीना दो महीना में हम चुनाव देख सकते हैं या और और भी पहले। लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट का मामला जो दिख रहा है, जो सरकार सुप्रीम कोर्ट गई है, हमको लगता है कि सरकार बिना सोचे, बिना कुछ देर किए चुनाव के प्रति सोचना चाहिए और चुनाव को के लिए जाना चाहिए, न कि इधर उधर जाकर समय गमाना। इससे पब्लिक के बीच में इनका निगेटिव नकारात्मकता बढ़ रही है। और रही बात ये जो आरक्षण पॉलिसी है, हमको लगता है कि कहीं ना कहीं इसको ले के इसको लेकर भी चुनाव आयोग के द्वारा शायद पूरा ध्यान नहीं दिया गया। अब हम बता रहे हैं साहब कि ये जो नगर पंचायत मखदुमपुर में अध्यक्ष मुख्य पार्षद का सीट तो पहले से ही एस सी एस टी महिला है और मीना देवी जी अध्यक्ष के रूप में काम भी किए हैं और उपाध्यक्ष को भी एस सी एस टी महिला कर दिया गया।
हम्म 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 हम्म।
अब बताइए, और जहानाबाद की भी शायद का भी शायद इसी तरह का सुनने को मिल रहा है।
हाँ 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 वही वही।
तो अब बताइए कि जब बोर्ड का मीटिंग होगा नगर पंचायत मखदुमपुर में, तो बैठक में तो अध्यक्षा मैडम बैठेंगी, उपाध्यक्षा मैडम बैठेंगी और एग्जीक्यूटिव होंगे और तमाम पदाधिकारी और तमाम वार्ड पार्षदगण होंगे।
बिल्कुल।
अब बताइए साहब की अध्यक्षा मैडम का निर्देश शायद अध्यक्षा का मैडम का जो भी है निर्देश होगा तो इनके पास तो हम लोग प्रत्याशी के तौर पे मीना देवी जी हैं, उनके पास अपार अनुभव है, तो हो सकता है वो चला जाए।
हम्म। हम्म।
लेकिन उपाध्यक्ष के तौर पे भी एक अगर करना ही था तो S C S T gents रखते तो हमको लगता है कि ज़्यादा बैलेंसफुल रहता।
हम्म हम्म।
दोनों महिला करने से एक जेंट्स कर देते, एस सी एस टी ही करते तो जेंट्स करते, या फिर अन्य भी मतलब।
तो आपको लगता है कि जब जनरल अगर कर दिया जाए सीट को तो ज़्यादा अच्छा होगा नगर परिषद के लिए या लोगों के लिए, जनता के लिए?
हाँ, हम इसी के पक्ष में हैं और मेरा ही मेरा ही नहीं, नगर पंचायत मखदुमपुर के तमाम जनता का मानना है कि ये जो है एक पद, दोनों जो है एकल पद, उसमें से कोई एक पद को जनरल कर दिया जाए, क्योंकि जनरल में सारे लोग चुनाव लड़ेंगे और जनरल में जब सभी लोग चुनाव में भाग लेंगे तो जनता के पास एक बेहतर विकल्प चुनने का विकल्प होगा। तो क्या बुराई है उसमें? अभी अगर हम आप मान मान लीजिए ये ट्रिपल लेयर का जो बात चल रहा है कि ट्रिपल लेयर आयोग बनाइए और उसके बाद जो है चुनाव, इसमें तो बहुत वक्त लग जाएगा।
इसमें तो बहुत वक्त लगेगा।
मतलब अगर आज आयोग का गठन भी होता है तो हमको नहीं लगता है कि एक साल पहले, एक साल, शायद एक साल में कर ले तो हम समझते हैं कि बहुत अच्छा।
क्योंकि आपको मालूम होगा कि जितना वक्त लगेगा उसमें और कितना गंदगी फैला हुआ है चारों तरफ। पटना में तो डेंगू का कहर बरप रहा है, बहुत सारे लोग डेंगू के शिकार हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये जनप्रतिनिधि काम नहीं कर रहे हैं ठीक से, क्योंकि कुछ है नहीं, उनको कुछ मिल नहीं रहा है।
देखिए, ये नगर विकास विभाग ही जो है ना, चुनाव में जितना देर होगा नगर विकास विभाग हम समझते हैं कि हैंडीकेप्ट जैसा दिखेगा। देखिए, नगर विकास विभाग का सिर्फ मेट्रो और फलाना प्रोजेक्ट लेकर आम जनता तक वो नहीं पहुंच पाता है।
हम्म।
आम जनता तक नगर पंचायत मखदूमपुर पहुंचती है, नगर पंचायत टेकारी पहुंचता है, नगर पंचायत नगर परिषद जहानाबाद का पहुंच है।
हम्म।
ये नगर हाँ, नगर कोई भी नगर नगर निगम या जो भी है,
जो भी नगर पंचायत या नगर परिषद है वो पहुंचता है। लेकिन चुन्नू जी, ये अब तो है कि इस मामले में राजनीति भी शुरू हो गई है। अब महागठबंधन के लोग भाजपा पर आरोप लगा रहे हैं, भाजपा के लोग महागठबंधन पर आरोप लगा रहे हैं कि वो दोषी हैं, ये दोषी हैं। ये क्या आप मानते हैं इसको?
इतना गंभीर मुद्दा पे इस तरह का एक दूसरे पर दोषारोपण करना हम समझते हैं बिल्कुल गलत है। और अगर बात करें भारतीय जनता पार्टी की, तो हम तो समझते हैं कि भारतीय जनता जनता पार्टी के पास कोई मुद्दा है ही नहीं और बेकार की बात करते हैं। सुशील मोदी जी का भी हम बयान देख रहे हैं, वो हम तो समझते हैं कि भारतीय जनता पार्टी एकमात्र पार्टी है जो चाहती ही नहीं है कि नगर निकाय चुनाव हो, लेकिन सरकार होने के नाते इनकी जिम्मेवारी ज़्यादा बनती है। आरोप प्रत्यारोप सरकार नहीं लगा सकता। और सरकार का काम है एक्शन, तो एक्शन दिखाइए, कर डालिए ना चुनाव, हो जाने दीजिए चुनाव। जनता चुनाव के मोड में है साहब, तो जनता चुनाव के मोड में जनता चुनाव कराइए, छोड़ दीजिए बीजेपी को। बीजेपी को नगर बिहार में कोई पूछने वाला नहीं है। आने आने वाले आप चुनाव में देखेंगे, ये लोकसभा होगा, विधानसभा होगा, तो इनका नाम लेवा भी अभी कोई नहीं है।
उम्मीदवारों के दर्द के बारे में अंतिम में आप क्या कहना चाहेंगे? जितनी तकलीफ उम्मीदवारों ने, मतलब उन उम्मीदवारों को हो रही है और जो हुआ है दो दो दो, दो बार
काफ़ी ज़्यादा। जिस समय ये चुनाव रोका गया, दोनों बार, एक बार आरक्षण को लेकर, उस समय भी सारे उम्मीदवार टॉप पर थे।
टॉप पर थे।
अपने डिसीजन को लेकर, अपने प्रचार को लेकर जनता मतलब जिसके पास जो क्षमता था वो एकदम पीक पर था। उस समय भी अचानक से आप समझिए कि टॉप फ्लोर पे आप चढ़े पहुंच गए हैं और वहाँ अचानक से जिस जिस लिफ्ट हो या जिस माध्यम से जा अचानक से रोक दिया गया हो या फिर वहाँ से आपको पुश करके नीचे भेज दिया गया हो, ये बिल्कुल गलत है। किसी के भावना भी इससे बहुत आहत होती है और हम समझते हैं कि बहुत सारे उम्मीदवार आर्थिक रूप से भी उतने मजबूत नहीं है, और इसमें चुनाव में सही में सच्चाई ये है कि पैसे का महत्वता से इनकार नहीं किया जा सकता, चाहे हम जो बोल लें, लेकिन बहुत बहुत ज़्यादा संख्या में जिस वर्ग के लिए ये सरकार या बीजेपी अपने आप को वकालत करती दिख रही है, अगर वाकई उस वर्ग का हितैषी है तो हम समझते हैं कि उसे चुनाव में जाना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर कोई परेशान आर्थिक रूप से हो, मानसिक रूप से हो, तो हम जैसे एक सारे तमाम उम्मीदवार हैं और हम तमाम उम्मीदवार में भी उस जिस वर्ग की वकालत करते दिख रहे हैं वो ज़्यादा परेशान है।
हम्म हम्म। चुनाव आयोग से कितना संतुष्ट हैं आप?
जिस तरह का हाई कोर्ट ने टिप्पणी किया है, और हम पहले भी पूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं थे, और हाई कोर्ट के टिप्पणी के आने के बाद तो और भी ये हमारे सोच पे मुहर लग गया। चुनाव आयोग सही वातावरण में काम नहीं कर रही है, उसे तत्काल आम जनहित मानस में काम करना चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद रितेश जी। तो हमारे साथ थे मखदुमपुर नगर पंचायत के पूर्व उपाध्यक्ष रितेश कुमार उर्फ चुन्नू शर्मा जी। इन्होंने बहुत सारी बातें बताई। आपने देखा कि कितनी मुश्किलें हुई उम्मीदवारों के साथ, लगातार मुश्किलें हुई, दो दो बार मुश्किलें हुई। इनका कहना है कि जितना जल्द से जल्द चुनाव होगा उतना ही लोगों को भी फ़ायदा होगा, क्योंकि जो स्थिति बनी हुई है शहरों में, ये नगर परिषद नगर निकाय के अंतर्गत आता है लोग, बहुत परेशानी है, कहीं डेंगू फैल रहा है, कहीं कुछ हो रहा है। बहुत सख्त ज़रूरत है कि चुनाव जितना जल्द से जल्द हो उतना ही जनता के हित में बहुत फ़ायदा होगा। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।